गैस आप सब ये तो जानते हैं कि जब train station पर entry करती है या move करती है तो horn जरूर मारती है लेकिन क्या आपको पता है Indian railway की किस horn का क्या मतलब होता है तो चलिए जानते हैं एक छोटी हॉन का मतलब होता है कि ट्रेन याड में आ गई है और उसकी अगली आतरा के लिए उसकी सफाई का टाइम भी हो गया है दो शोट हॉन का मतलब है कि ट्रेन चलने के लिए पूरी तयार है three shot horn का मतलब है कि लोको पाइलेट का एंजिन से कंट्रोल खतम हो गया है चार छोटे छोटे horn का मतलब है कि ट्रेन में कोई technical problem आ गई है दो छोटे और एक लंबे horn का मतलब है कि किसी ने chain pulling की है लगातार लंबे horn का मतलब है कि ट्रेन platform पर नहीं stop होगी दो बार रुक कर हॉन दबाने का मतलब है कि ट्रेन रेल्वे क्रोसिंग के नजदिक आने वाली है दो लंबे और एक छोटे हॉन का मतलब है कि ट्रेन ट्रैक चेंज करने वाली है छे बार छोटे हॉन का मतलब है कि आगे डेंजर है इससे पहले कि आपको भारती रेलवे की इन हॉन्स के बारे में पता था कमेंट सेक्शन में जरूर बताए वीडियो अच्छी लगए तो प्लीज से लाइक, शेर और सब्सक्राइब दूर करें